हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। कार्यपुस्तिका workbook कक्षा 10 गणित की हम हल कर रहे थे, काफ़ी टाइम हो गया। हमने कार्यपत्रक 19 तक हल कर दिया था। कार्यपत्रक 20 यानी worksheet नंबर 20 आज इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। क्वेश्चन नंबर एक है, त्रिभुज एबीसी में कोण बी बराबर नब्बे डिग्री हो तो पाइथागोरस प्रमेय से निम्न में कौन सा सही होगा? सही उत्तर होगा option number B, A C square बराबर A B square plus B C square. जैसा कि आप जानते हैं पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, और कर्ण बराबर होता है अंडर रूट आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। तो इसी के आधार पर ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा। प्रश्न नंबर दो, यदि किसी त्रिभुज पी क्यू आर में P Q square plus Q R square बराबर पी आर स्क्वायर हो तो कौन सा कोण समकोण होगा? उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, कोण क्यू। तीसरा है, एक सीढ़ी दीवार पर इस प्रकार टिकी हुई है कि इसका निचला सिरा दीवार से दो दशमलव पाँच मीटर की दूरी पर है तथा इसका ऊपरी सिरा भूमि से छः मीटर की दूरी पर टिका हुआ है। सीढ़ी की लंबाई कितनी होगी? इसका उत्तर होगा छः दशमलव पाँच मीटर, ऑप्शन नंबर अ। इसको भी आपको पाइथागोरस प्रमेय से ही हल करना होगा। उत्तर आएगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न नंबर चार, चित्र में त्रिभुज एबीसी एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है जिसका कोण सी बराबर नब्बे डिग्री है। अतः सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर अ, ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर। पांचवा प्रश्न देखिए, यदि त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर छः सेमी, बी सी बराबर आठ सेमी और ए सी बराबर दस सेमी है तो कोण बी का मान होगा। सही उत्तर है नब्बे डिग्री, ऑप्शन नंबर ब। छठा प्रश्न है, त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू बराबर छः अंडर रूट तीन सेंटीमीटर, पी आर बराबर बारह सेंटीमीटर और क्यू पी बराबर छः सेंटीमीटर है तो कोण क्यू का मान ज्ञात कीजिए। इसको हम पाइथागोरस प्रमेय से हल करेंगे। कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर होता है, तो इसको हल करेंगे। बारह स्क्वायर बराबर छः अंडर रूट तीन का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर होगा एक सौ चौवालीस, छः अंडर रूट तीन का स्क्वायर होगा एक सौ आठ। जैसा कि आप जानते हैं छः का स्क्वायर छत्तीस और अंडर रूट तीन का स्क्वायर तीन, तो छत्तीस गुणा तीन करेंगे तो एक सौ आठ आएगा और फिर छः का स्क्वायर प्लस छत्तीस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक सौ चौवालीस बराबर एक सौ चौवालीस, इसलिए कोण क्यू बराबर नब्बे डिग्री होगा। छः प्रश्न हो गए। सातवां देखिए, त्रिभुज एबीसी में ए बी लंब है बी सी पर तथा ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए है और तो सिद्ध करो कि थ्री ए बी स्क्वायर बराबर फोर ए डी स्क्वायर। इसको आपको मैंने दो पार्ट में हल किया है, यानी कि आप देखेंगे कि ये पार्ट होने के बाद ये यहाँ से हल होगा। तो इसको पहले ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए बराबर ए मान लेंगे। तो त्रिभुज ए बी डी व ए सी डी में ए बी बराबर ए सी तथा ए डी बराबर ए डी, कोण ए डी बी बराबर कोण ए डी सी बराबर नब्बे डिग्री, इसलिए ये एस एस नियम से दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, यानी कि त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के। ठीक है, अब देखिए बी डी बराबर सी डी बराबर ए बटा दो, त्रिभुज ए बी डी में कोण डी बराबर नब्बे डिग्री, इसलिए ए बी स्क्वायर बराबर B D square plus A D square. आगे देखेंगे ए बी स्क्वायर बराबर ए बटा दो का square plus A D square, A B square बराबर ए बी बटे दो का square plus A D square, A B square बराबर ए बी बटे दो का स्क्वायर बराबर A D square, A B square बराबर ए बी स्क्वायर बटे चार plus A D square, A B square बराबर A B square plus four A D upon four. Answer हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर बराबर four A D square, hence proved. प्रश्न नंबर आठ है, त्रिभुज पी क्यू आर में कोण पी बराबर नब्बे डिग्री है तथा पी एम लंब है क्यू आर, तो सिद्ध करो पी एम स्क्वायर बराबर Q M multiply by M R. Dot का मतलब गुणा होता है। अब देखिए ये भी दो पार्ट में हल है। त्रिभुज क्यू पी आर में क्यू आर स्क्वायर बराबर P Q square plus P R square, समीकरण नंबर एक। त्रिभुज पी एम क्यू में पी क्यू स्क्वायर बराबर P M square plus Q M square, समीकरण नंबर दो। त्रिभुज पी एम आर में पी आर स्क्वायर बराबर P M R square plus P M square, समीकरण नंबर तीन लिखेंगे। फिर हो जाएगा क्यू आर स्क्वायर बराबर P M square plus Q M square plus M R square plus P M square. Q R square हो जाएगा two P M square plus Q M square plus M R square. आगे देखिए Q M plus M R बराबर हो जाएगा two P M square plus Q M square plus M R square. Q M square plus Q M square plus two Q M dot M R is equal to two P M square plus M R square. ये हो जाएगा टू क्यू एम गुणा एम आर बराबर टू पी एम स्क्वायर, तो टू से टू कट जाएगा, इसलिए हो जाएगा पी एम स्क्वायर बराबर Q M dot M R, यानी डॉट का मतलब मल्टीप्लाई है, पहले बता चुकी हूँ मैं। तो इस प्रकार ये सवाल भी हो गया है। आगे देखिए सवाल नंबर नौ, त्रिभुज ए बी सी में कोण सी बराबर नब्बे डिग्री तथा ई व डी बी सी व ए सी पर स्थित हैं, तो सिद्ध कीजिए कि A E square plus B D square बराबर A D square plus D E square. इसको देखिए, समकोण त्रिभुज बी सी ए में ए बी स्क्वायर बराबर B C square plus C A square, Pythagoras प्रमेय से समीकरण नंबर एक लिखेंगे। फिर है समकोण त्रिभुज ई सी डी में डी स्क्वायर प्लस बराबर E C square plus D C square, समीकरण नंबर दो। समकोण त्रिभुज ए सी ई में ए ई स्क्वायर बराबर A C square plus C E square, समीकरण नंबर तीन। समकोण त्रिभुज बी सी डी में बी डी स्क्वायर बराबर B C square plus C D square, समीकरण नंबर चार। समीकरण तीन व चार को जोड़ने पर A E square plus B D square बराबर A C square plus C E square plus B C square plus C D square, ये हो जाएगा A C square plus C B square plus C square plus D C square बराबर होगा A B square plus D E square. अतः A E square plus B D square बराबर A B square plus D E square इति सिद्धम। अब देखिए इस worksheet का last question, question number ten. A B C D एक समचतुर्भुज है तो सिद्ध कीजिए। A B square plus B C square plus C D square plus D A square बराबर A C square plus B D square, O A बराबर ओ सी और ओ बी बराबर ओ डी दिया हुआ है। तो यहाँ देखिए ओ ए बराबर ओ सी और ओ बी बराबर ओ डी मानते हुए हम देखेंगे त्रिभुज ए ओ बी में ए बी स्क्वायर बराबर A B square plus O B square. त्रिभुज ए ओ बी, देखिए ए ओ बी में ए बी स्क्वायर बराबर यहाँ आप देखिए ओ बी है, ठीक है, क्योंकि ये पाइथागोरस प्रमेय लग रही है, ये कर्ण हो गया यहाँ पर, और ओ बी और ओ ए, ठीक है, तो O B square plus O A square इसलिए लिखा है, ये O A square plus O B square लिख सकते हैं। ए बी स्क्वायर बराबर ए सी अपॉन टू का square plus B D upon two का स्क्वायर। आगे देखिए ओ ए बराबर ओ सी है और ओ बी बराबर ओ डी है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखिए ओ ए का मान, ओ ए को हम ए सी बटा दो लिख सकते हैं और ओ बी को हम डी बी बराबर डी बी बटा दो लिख सकते हैं। इसलिए आपको मैं बोल रही थी कि यहाँ पर आपको क्या करना है, ओ ए लिखने में गलती हुई है, ध्यान दीजिएगा। ओ ए, ए बी स्क्वायर बराबर O A square plus O B square, तो ये देखिए ए सी बटा दो का square plus O B D बटा दो का स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा फोर ए बी स्क्वायर बराबर A C square plus B D square, ठीक है। ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए बराबर A B square plus A B square plus A B square plus A B square, ठीक है। तो ये हो जाएगा A C square plus B D square. अब A B square plus B C square plus C D square plus D A square बराबर A C square plus B D square, तो ये हमारा पूरा हो गया हाँ क्वेश्चन नंबर टेन। तो इस प्रकार आपने पूरी worksheet हल कर ली है। अगले वीडियो में हम देखेंगे इससे आगे की worksheet, worksheet नंबर ट्वेंटी वन। जैसा कि आप जानते हैं मैंने दसवीं क्लास की साइंस और इंग्लिश की workbook कंप्लीट करवा दी है, जिस जो चैनल पे उपलब्ध है। पूरी पचास worksheet उसमें हो चुकी हैं। इसमें भी जल्द ही आपको पूरी worksheet करवा दी जाएगी, तो चैनल पे ज़रूर बने रहें। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर करें और अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। आपकी कोई भी प्रॉब्लम होगी तो ज़रूर सॉल्व की जाएगी। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।